ओम शांति, आप सबको स्वागत है 16 जून के ईश्वरीय वरदान में। आज परमपिता परमात्मा चाहते हैं कि हम सत्य के साथ में मिले। सत्य कौन है? केवल एक ही है, स्वयं परमपिता परमात्मा ही सत्य है। उनको अल्लाह कहो, जिहोवा कहो, गॉड फादर कहो, शिवा कहो, एक ही बात है। लेकिन परमपिता परमात्मा है कौन, क्या करते हैं, कहाँ रहते हैं, उनका ज्ञान क्या है, सारी सृष्टि का नाटक बनाए कैसे है, ये अगर नहीं पता चला तो हम अगर डायरेक्टर प्रोड्यूसर को नहीं जानते हैं तो फिर हम अपने आप को एक्टर कैसे कह सकते हैं? सोचिएगा जरा। तो इसलिए परमात्मा कहते हैं कि सत्य को पहचानो, सत्य है क्या? और कहा जाता है कि अगर सत्य को पहचान लिया तो फिर आप फ्रीडम पालोगे, आप मुक्त हो जाओगे। सदा सत्य के संग द्वारा कमजोरियों को समाप्त करने वाले सहज योगी, सहज ज्ञानी भवा। कोई भी कमजोरी तब आती है जब सत्य के संग से किनारा हो जाता है और दूसरे संग लग जाता है। कहने का अर्थ क्या है? जब हम औरों से प्रेम, सुख, शांति, खुशी, आनंद की इच्छा रखनी शुरू कर देते हैं, मांगना शुरू करते हैं, चाहे डायरेक्ट मांगे चाहे इनडायरेक्ट मांगे, बात कोई ऐसी नहीं है कि आपने मांगा नहीं, मांगा तो सही ना, चाहे इनडायरेक्टली या डायरेक्टली। लेकिन जब हम मांगना शुरू करते हैं और उससे सुख, शांति, प्रेम, आनंद, खुशी, तो सत्य परमात्मा का संग टूट जाता है। इसलिए भक्ति में कहते हैं सदा सत्य, सदा सत्संग में रहो, सत्य के संग में रहो। सत्संग अर्थात सदा सत बाप के संग में रहना, जो वो कहें वही सुनना, जो वो हमें सिखाएँ वही सीखना। आप सबके लिए सत्य बाप का संग अति सहज है, क्योंकि समीप का संबंध है। मैं कौन, परमात्मा कौन, मैं कहाँ से आई हूँ, आत्मा कब वापस जाना है, कब आई नीचे आत्मा में इस शरीर में प्रवेश करी हूँ, ये कौन सा जन्म है, इसके बाद में आगे कितने जन्म लेने हैं, ये सारा जब ज्ञान आ जाता है तो भविष्यकाल, भूतकाल और वर्तमान काल में बुद्धि ज़्यादा भटकती नहीं है, बुद्धि स्थिर हो जाती है, क्योंकि सत्य का पता चल गया कि रचना हुई कैसे है, डायरेक्ट ने ये प्ले बनाया कैसे है। अगर ये ना पता चले तब हो जाती मुश्किल। तो सदा सत्संग में रहे कमजोरियों को समाप्त करने वाले सहज योगी, सहज ज्ञानी बनो। सत्य का संग रहे, सत्य परमात्मा पिता से हम जुड़े रहें, तब जाकर के ही हम आगे बढ़ सकते हैं। नहीं तो गलत संगत में लगे, गलत जगह पे चले गए, गलत सोच में गए तो भूल भुलैया का खेल है, वहां से निकलना फिर और मुश्किल है। लेकिन ये सत्य कौन है, परमात्मा कैसे सत्य है और उनके पास में कौन सा ऐसा ज्ञान है जो कि सत्य ज्ञान है, जिससे हमारी बुद्धि इतनी भटकती नहीं है और बुद्धि का भटकना बंद हो जाता है। क्यों, क्या, कैसे, कहाँ, कब, ये सब कुछ खत्म हो जाता है और सत्य पता चल जाता है और हम मेडिटेशन के द्वारा परमात्मा जो सत्य है उनसे जुड़ सकते हैं। ये सब कुछ हम कर पाते हैं जब हम सात दिन का कोर्स ब्रह्मा कुमारी इसका RAJYOGA करते हैं। आप इसको जरूर करिए और सत्य की पहचान करिए। इसके साथ ओम शांति।